हेलो मेरे प्यारे बच्चों, welcome to Step Up Academy. I am Ruchi Upadhyay, your chemistry mentor, और फिर से एक टॉपिक लेकर आई हूँ जिसका नाम है Caustic Soda, जो कि acids bases and salts हमारे class 10 chemistry का सेकंड चैप्टर है और बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और इसमें एक ऐसा प्रोसेस आता है क्लोर अल्कली प्रोसेस, जो बहुत पूछा जाता है, उसके ऊपर क्वेश्चंस भी बहुत सारे बनते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। कौन सा? Caustic soda क्या होता है? Caustic soda से बच्चे बड़े कंफ्यूज जाते हैं नाम से, लेकिन यदि मैं एक सिंपल सा नाम लूं क्या, Sodium Hydroxide, तो याद आ जाता है, है ना। Caustic soda ही को हम बोलते हैं, इसका केमिकली जिसको हम नाम है वो क्या है, Sodium Hydroxide है। And the formula of sodium hydroxide is NaOH। बच्चों NaOH को तो आप अच्छे तरीके से जानते हैं, एक ये स्ट्रॉन्ग बेस है, ये अल्कली है, एक स्ट्रॉन्ग बेस है, है ना। तो इस नाम को तो आप अच्छे तरीके से जानते ही जानते हैं। तो अब समझ में आया कि Caustic Soda क्या है। Caustic Soda जो है दैट इज, इसका केमिकल नेम हम बोलते हैं क्या, that is sodium hydroxide and the formula is NaOH। ठीक है, ये एक स्ट्रॉन्ग बेस है जो कि मैंने आपको बता ही दिया, और इसका केमिकल फॉर्मूला क्या है, NaOH। ये मोनो एसिडिक बेस है। क्या है ये? मोनो एसिडिक बेस आपको यहाँ पर दिखाई पड़ रहा है, ठीक है ना। It is prepared by chlor alkali process और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोसेस है, ठीक है ना। तो इसको हमें अच्छे तरीके से समझना जरूरी है बच्चों, क्योंकि इसके ऊपर क्वेश्चंस आते हैं। तो प्रिपरेशन ऑफ Caustic Soda, और प्रिपरेशन जो है वो जबकि क्या है, क्लोर अल्कली प्रोसेस है जिससे वो प्रिपेयर किया जाता है। आप कैसे देखते हैं, when electricity is pass through an aqueous solution of sodium chloride called brine. जो सोडियम क्लोराइड होता है आप अच्छे तरीके से जानते हैं, द फॉर्मूला इज NaCl। इसका एक्वस सोल्यूशन, खासतौर पे कॉन्सेंट्रेटेड जो एक्वस सोल्यूशन होता है उसी को हम ब्राइन बोलते हैं बच्चों। तो जो एक्वस सोल्यूशन है किसका, NaCl का, ठीक है ना, ये क्या है, एक्वस सोल्यूशन। तो सिंपल सी ये बात है कि हमें पता है कि यहाँ पे पानी तो है ही है ही। अब जब इसको क्या होता है, डिकम्पोज करते हैं, और डिकम्पोज होता है तो ये बनाता है क्या, Sodium Hydroxide. कैसे, देखिए यहाँ सोडियम क्लोराइड लिया है हमने, सोडियम क्लोराइड है, ठीक है, जो कि क्या है, एक्वस फॉर्म में है, क्लियर है, पानी में। और हम क्या करेंगे, इलेक्ट्रोलिसिस की प्रोसेस करेंगे बच्चों। क्या करेंगे, इलेक्ट्रोलिसिस की प्रोसेस। मतलब एक तरीके से देखा जाए तो ये मॉल्टन सोडियम क्लोराइड है, है ना। देखा जाएगा तो क्योंकि एक्वस फॉर्म में आपको दिखाई पड़ रहा है ये, तो ये एक्वस फॉर्म में जो है ये ब्राइन है, कॉन्सेंट्रेट NaCl है हमारा। वाटर के साथ जब रिएक्शन होती है तो क्या होती है, इलेक्ट्रोलिसिस की प्रोसेस। व्हाट इलेक्ट्रोलिसिस की प्रोसेस मतलब क्या हो रहा है, डिकम्पोजिशन रिएक्शन हो रहा है हेयर बच्चों। और डिकम्पोजिशन स्पेशली क्या चीज हो रही है, इलेक्ट्रिसिटी के थ्रू हो रही है। क्या हो रही है, इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रोलिसिस एक तरीके से बोलेंगे। तो जब इलेक्ट्रोलिसिस डिकम्पोजिशन होता है तो देखिए इनसे क्या मिलता है बच्चों, NaOH बनता है।
लेकिन जब Sodium Hydroxide बनता है, जिसको हम Caustic Soda बोलते हैं, साथ साथ क्लोरीन गैस भी प्रोड्यूस होती है बच्चों और हाइड्रोजन गैस भी प्रोड्यूस होती है। तो सिर्फ आप इसी को लेकर नहीं चलोगे, ये क्लोर अल्कल की प्रोसेस तो है जिसमें हमें क्या मिल रहा है, Sodium Hydroxide मिल रहा है, इसकी मैन्युफैक्चरिंग की प्रोसेस है बच्चों, लेकिन आपको ध्यान देना पड़ेगा ये दो गैसेस भी प्रोड्यूस हो रहे हैं, chlorine gases, gas sorry and hydrogen gas. अब ये कैसे है मैं आपको एक इमेज में दिखाती हूँ तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा। देखिए यहाँ पर ये प्रिपरेशन का प्रोसेस दिखाई पड़ रहा है, इलेक्ट्रोड लिए गए हैं, देखिए यहाँ पर पॉजिटिव और नेगेटिव है। आपको NaCl solution देखिए यहाँ पे जब डाला गया तो क्या हुआ, हमें पता है पॉजिटिव आयन और नेगेटिव आयन में क्या होंगे, इलेक्ट्रोलिसिस डिकम्पोजिशन हुआ तो दे विल डिकम्पोज। जब डिकम्पोज होंगे तो देखिए पॉजिटिव की तरफ यहाँ पे देखिए नेगेटिव आयंस मतलब क्लोरीन हमारे जाने लगे और नेगेटिव क्योंकि ये क्या था NaCl था, और नेगेटिव की तरफ क्या जाने लगा, यहाँ पे नेगेटिव है तो यहाँ पे देखिए हमारे क्या जाने लगे, यहाँ पे Cl है। सिंपल सी बात है कि और ये था N, N जाने लगा हमारा किसकी तरफ, इसकी तरफ जाने लगा। दूसरी बात पानी था, क्या था यहाँ पानी है, अब पानी का भी तो वो होगा, पानी भी ब्रेक होगा H प्लस में और OH माइनस में, क्लियर है। तो यहाँ पे देखिए बच्चों OH माइनस में, तो आप क्या देख रहे हैं कि हमें जो दिखाई पड़ा है ये देखिए Na, ठीक है, और OH, ये देखिए दो डिफरेंट है, ये चीज आपको बनती हुई दिख रही है। और साथ साथ क्या होगा, ये जब ब्रेक होगा तो हाइड्रोजन गैस भी मिलेगी और हमें क्या मिलेगा, क्लोरीन भी मिलेगा, मतलब H2 और Cl2 भी मिलेगा। तो यहाँ पे देखिए बता रहे हैं कि देखिए क्लोरीन गैस यहाँ पे देखिए निकल रही है और हाइड्रोजन गैस निकल रही है, और क्या बन गया, Sodium Hydroxide बन गया बाय इलेक्ट्रोलिसिस डिकम्पोजिशन, जो आपको यहाँ पे प्रोसेस सिंपली दिखाई पड़ रही है। अब बात करेंगे हम यूजेस की कि what is the uses of Sodium Hydroxide. Sodium Hydroxide is used for making soap and detergent. आपको तो ये पता ही है कि साबुन बेसिक नेचर का होता है, है ना। जब आप टेस्ट करते हो, कभी इंडिकेटर टेस्ट घर में भी कर सकते हैं आप, तो साबुन को हम क्या बोलते हैं, बेसिक नेचर का होता है ना। क्यों होता है, यहाँ पे सिंपली दिखाई पड़ा है कि Sodium Hydroxide is use for making soap and detergent. और Sodium Hydroxide क्या है, एक स्ट्रॉन्ग बेस है। Okay, Sodium Hydroxide is use for making artificial textile fibre like rayon. Rayon जो एक आर्टिफिशियल टेक्सटाइल फाइबर है, एक तरीके से रेयॉन को आर्टिफिशियल सिल्क भी बोलते हैं, ठीक है ना, इसको बनाने में भी यूज किया जाता है। Sodium Hydroxide is use in the manufacturing of paper also, clear है। Sodium Hydroxide is use for purifying bauxite ore, ठीक है, from with aluminium metal is extracted, ध्यान रखिएगा। And Sodium Hydroxide is used in degreasing metal, oil refining. इसके अलावा जितने भी डाइज एंड ब्लीचेस हैं उनको भी बनाने में यूज किया जाता है। तो Sodium Hydroxide बहुत ही इंपॉर्टेंट, जिसको हम Caustic Soda भी बोलते हैं बच्चों। और इसका uses कई जगह पे है। सबसे ज़्यादा तो हम जानते हैं सोप और डिटर्जेंट बनाने में यूज़ करते हैं, साथ साथ आर्टिफिशियल टेक्सटाइल फाइबर जिसको हम रेयॉन बोलते हैं, उसको हम आर्टिफिशियल सिल्क के नाम से भी जानते हैं, उसको भी बनाने में भी यूज होता है। पेपर की मैन्युफैक्चरिंग में भी हम Sodium Hydroxide को यूज़ करते हैं। साथ साथ यदि हम बात करें बॉक्साइट की प्योरिफिकेशन में, ठीक है, तो किससे, और से, तो वो भी क्या है देखा जाए तो Sodium Hydroxide का यूज होता है। और साथ ही साथ यहाँ पे देखिए लिखा है डिग्रीजिंग मेटल, ठीक है, oil refining and making dyes and bleaches में भी यूज करते हैं। किसको, Sodium Hydroxide को। लेकिन इसके uses के साथ साथ मैं यहाँ पे क्लोरीन का और हाइड्रोजन का भी बात करूंगी, because आपने देखा कि NaOH के साथ वहां H2 और Cl2 भी बन रहा था, तो ये भी जानना जरूरी है। अब uses of chlorine, chlorine is used to sterilize drinking water supply and the water in swimming pool specially, है ना। देखा था Bleaching Powder था, उसका भी देखा जाता है वहाँ पर डिसइंफेक्टेंट वाटर क्यों बोला जाता है, क्योंकि क्लोरीन गैस प्रोड्यूस होती थी वहां पर, है ना। This is because chlorine is a disinfectant which kill germs like bacteria present in water and make it safe. तो इस क्लोरीन का कहाँ यूज करते हैं, स्विमिंग पूल में या वाटर को डिसइंफेक्टेंट रखने में, बिल्कुल भी किसी तरीके का, अ, उसमें भी कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म ग्रो ना करे, इस कारण से क्लोरीन को यूज किया जाता है। Chlorine is use in the production of Bleaching Powder, अभी मैं पहले पढ़ा भी चुकी हूँ, मेरा लास्ट वीडियो था Bleaching Powder का, तो उसमें क्लोरीन गैस को यूज किया जाता है। Chlorine is use in the production of hydrochloric acid. भाई हाइड्रोक्लोरिक एसिड में भी देखा जाए तो क्लोरीन जब हाइड्रोजन से रिएक्शन करता है तो क्या बनता है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड बनता है। Chlorine is use to make plastic such as polyvinyl chloride. किसका, पीवीसी बोलते हैं, किसको बोलते हैं, पीवीसी बनाने में बच्चों। पीवीसी जिसका फॉर्मूला आता है C H two C H C L, this is a polymer, है ना, ये पॉलीमर होता है। देखिए यहाँ पे क्लोरीन को यूज किया जा रहा है, पॉलीविनाइल क्लोराइड, पीवीसी के पाइप वाइप होते हैं ना, नाम सुना होगा आपने, तो उसमें भी यूज करते हैं। पेस्टिसाइड बनाने में भी देखो, क्लोरोफ्लोरोकार्बन में भी, क्लोरोफॉर्म में भी, कार्बन टेट्राक्लोराइड में भी, पेंट में भी, डाई स्टफ में, बहुत सारी जगहों पे क्लोरीन का यूज होता है। Chlorine is use for making solvent for dry cleaning, उसमें भी हम क्या करते हैं, क्लोरीन को यूज करते हैं। तो these are the uses of chlorine. अब हम बात करेंगे भाई, क्लोरीन भी प्रोड्यूस हुआ था, Sodium Hydroxide भी प्रोड्यूस हुआ था, लेकिन एक चीज और बाकी बची थी, क्या, हाइड्रोजन। तब उसके बारे में देख लेते हैं uses of hydrogen. Hydrogen is use in the, किसमें होता है, hydrogenation of oil to obtain solid fat called vegetable ghee. और अभी इसके बारे में ज्यादा ध्यान नहीं देना है, सिर्फ इसको पढ़ लो। इसके बारे में भी बहुत अच्छे से मैं पढ़ाने वाली हूँ। हाइड्रोजनेशन ऑफ ऑयल करके टॉपिक आएगा बच्चों आप लोगों का, और मैं आपको पढ़ाऊंगी, वो नेक्स्ट चैप्टर में हमारा आएगा, तो उसमें बहुत अच्छे तरीके से मैं आपको ये भी चीज़ समझा दूंगी, है ना। तो आपको ये ध्यान रखना है, तो हम इसके बारे में पढ़ेंगे। तो hydrogen is use in the hydrogenation of oil to obtain solid fat, जिसको हम एक तरीके से वेजिटेबल घी बोलते हैं, ठीक है ना। Hydrogen is use in the production of hydrochloric acid, जैसे कि क्लोरीन भी यूज हो रहा था, क्लोरीन था, और ये था तो क्या बन गया था, टू एच सी एल बन गया था, यही चीज़ बना था बच्चों। तो टू एच सी एल जो यहाँ पे बना था उसको, उसको लगाने की यहाँ पे ज़रूरत नहीं है। तो आप देख रहे हैं H two plus C L two था तो टू एच सी एल यहाँ पे बन गया था हाइड्रोक्लोरिक एसिड। तो देखो हाइड्रोक्लोरिक के फॉर्मेशन में क्लोरीन भी यूज हुआ है, हाइड्रोक्लोरिक के फॉर्मेशन में हाइड्रोजन भी, तो दोनों जगह देखो इस यूजेस को यूज कर रहे हैं। फिर hydrogen use to make ammonia for fertiliser, yes use होता है। एन एच थ्री दिख रहा है आपको, तो यहाँ पे, अ, हाइड्रोजन यूज हो रहा है। Hydrogen is use to make methanol, C H three O H, ठीक है ना, सी एच थ्री ओ एच यहाँ पे भी यूज हो रहा है। Liquid hydrogen is use as a fuel for rockets, clear है। The two products of chlor alkali process, जिसका नाम क्या है, hydrogen and chlorine combine to produce another very important chemical called hydrochloric acid, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है और मैं आपको अभी यहाँ पे मैंने बता भी दिया है। तो आपने देखा ये भी यूजेस मैंने बता दिए। क्या, Sodium Hydroxide तो हम के बारे में तो हम पढ़ ही रहे थे, ठीक है ना। इसको Caustic Soda बोलते हैं, फॉर्मूला NaOH होता है, ये एक स्ट्रॉन्ग बेस है, ये हम सब चीज़ जान चुके हैं। क्लोर अल्कली प्रोसेस के थ्रू हम तैयार करते हैं ड्राई स्लैग्ड लाइम पे ऊपर हम क्या करते हैं, क्लोरीन गैस को जब पास करते हैं तो Sodium Hydroxide मिलता है, लेकिन साथ साथ क्लोरीन और हाइड्रोजन भी मिलता है। इसलिए मैंने आपको तीनों के यूजेस बताए, NaOH के भी यूजेस बताए, हाइड्रोजन के भी और क्लोरीन के भी। और मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। शॉर्ट सा था, समझ में भी आ-, अच्छे तरीके से आ गया होगा। अब टाइम है लाइक करने का, सब्सक्राइब करने का, शेयर करने का, बेल आइकॉन को क्लिक जरूर करने का। तो thanks for watching this, bye bye.